आज की नई सुबह में आज का दोस्त और होस्ट विने कुमार सिंग फिर से स्वागत करता है और आप सभी लोगों को फिर से वही याद दिलाता है कि हर दिन 15 मिनट अपने लिए स्वेम के लिए खुद के लिए सेल्फ के लिए अपनी पूरी जिंदिगी फिट और हिट करने क लिए और एक चीज और मैं आपको याद मता दूं कि हर सुबह जब आप सुबह उठते हैं आपका दिवाग एक्दम फ्रेश होता है कि सब लोग अच्छा-च्छा सोचते हैं कि कुछ भी नेगेटिविटी नहीं होती है और सुबह जब बाहर घुमने टहलने या एक्सराइ लुक्ताइब कों च्छी सी फिलिंग मैशूस होती है और ये तो आप सबी लोगों को भी पता है कि जब हम कुछ अच्छा फील करते हैं तो हमारे चारों तरफ का वाधा वरण भी हमें अच्छा दिखाइदैने लगता है हम अच्छा-च्छा सोचने लगते हैं और जैसा हम सोचते हैं वैसा हम बात करते हैं वैसा हम लोगों को समझाते हैं और वैसा हमारे दिमाग में भर जाता है और धीरे-धीरे करके जब यह पोजिट्यूटी हमारे अंदर भर जाती है तो हमारे चारों तरफ का वातावरन भी हमें पोजिट्यू नजराता है और जब एक-एक करके हर एक दिन पॉजटि होता जाता है तो धृर ह्ष़रे करके आपकी पूरी जिंदकी अच्छी हो जाती है इसलिए कहता हूं कि हमेशा अच्छा सोचिए हर दिन पन्दमण निकालिये हर सुबह फ्रेस होने के लिए अच्छा सोचने के लिए क्योंकि मेरा यह मानना है कि जैसा आप सोचते हैं जैसा आप वैसा ही आप बन जाते हैं वह आपने सुना होगा गीता का एक उपदेश जो गीता का में लोग है सब जगे लिखा रहता है स्लोगन्स में भी कि जैसा आप कर्म करते हैं वैसे ही आपको फल मिलता है वैसे ही आप बन जाते हैं और आपकी पूरी जिंदिगी भी वैसी ही हो जाती है इसलिए बोलते हैं या कहता हैं या मैं आपको याद दिलाता हूं या समझाता हूं कि अच्छा सोचिए और अच्छा बनिये क्योंकि ये मेरा मानना है कि जैसे आप सोचते न वैसे आप बन जाते हैं इसलिए आज के लिए इतना बहुत है और इनी सब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं अगली सुबह फिर से मिलते हैं गुड़ डे बाबार